अगर आपका mobile फ़ोन किसी बाहर के मुल्क से आया है और वो दो माह इस्तेमाल के बाद बंद हो चुका है, तो अब आप घर बैठे ही इसे PTA से रजिस्टर करवा सकते हैं। इसके लिए आपको टैक्स भरना पड़ेगा। हर mobile का अलग अलग टैक्स होता है। इस काम के लिए आपको दूसरा mobile चाहिए होगा जो पहले से PTA से रजिस्टर्ड हो। सबसे पहले क्या करना है कि अपने नए mobile का IMEI number मालूम करना है। इसके लिए आपको डायल करना है सिट्टेरुक हैश सिफर छः हैश। अब आपके सामने IMEI number आ जाएगा। अगर आपके mobile दो सिम वाला है तो दो बार मुख्तलिफ IMEI number लिखा नज़र आएगा। अब आप इस नंबर को नोट कर लें। अब आपको किसी भी दूसरे mobile से डायल करना है सिट्टेरुक आठ चार आठ चार हैश। आपके सामने स्क्रीन ओपन हो जाएगी, जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि आप उर्दू पसंद करेंगे या फिर इंग्लिश। यहाँ हम नंबर एक प्रेस कर लेते हैं। अगली स्क्रीन पर हम फिर एक प्रेस कर लेंगे, क्योंकि हमने mobile रजिस्टर करवाना है। अब वो आपसे पूछेगा कि आप पाकिस्तानी हैं कि गैर मुल्की हैं। यहाँ हम फिर नंबर एक लिखकर अप्लाई कर देंगे। अब अगली स्क्रीन पर आपके पास दो ऑप्शंस आएंगी। अगर तो आप बाहर से आए हैं और आपके पास बाहर का पासपोर्ट है तो फिर आप एक प्रेस करेंगे। इस ऑप्शन में आपको बीस फीसद डिस्काउंट मिलेगा। और अगर आपके पास सिर्फ शनाख्ती कार्ड है तो फिर आप नंबर दो प्रेस करेंगे। हम यहाँ नंबर दो प्रेस कर लेते हैं। अब हम यहाँ अपना कौमी शनाख्ती कार्ड नंबर डाल लेंगे। इसके बाद आपको बताना है कि जो mobile आप रजिस्टर कर रहे हैं वो कितनी सिम वाला है। अगर एक सिम वाला है तो नंबर एक प्रेस कर दें। हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि अगर mobile डबल सिम वाला होगा तो फिर दो IMEI numbers होंगे। यहाँ मिसाल के तौर पर हम नंबर एक प्रेस कर लेते हैं। फिर अगली स्क्रीन पर हमें अपना नोट किया हुआ IMEI number डालना होगा। अगर आपकी दी गई तमाम मालूमात ठीक है तो फिर नंबर एक प्रेस कर लें। आपकी फराहम की हुई तमाम मालूमात PTA को मौसूल हो जाएगी। कुछ ही देर बाद आपके mobile पर चार SMS मौसूल होंगे, जिसमें आपकी कस्टम ड्यूटी बताई जाएगी, आपका ट्रैकिंग कोड बताया जाएगा, आपका यूज़र नेम और पासवर्ड बताया जाएगा और जिस कोड से अपने टैक्स देना है वो भी बता दिया जाएगा। आपने इस कोड को कॉपी कर लेना है। PSID सामने कोड लिखा हुआ है। आप अपना टैक्स ऑनलाइन भी पे कर सकते हैं और अगर चाहें तो नेशनल बैंक में भी जाकर पे कर सकते हैं। हम यहाँ जैज़ कैश के ज़रिए टैक्स देंगे।
कोड कॉपी करके जैज़ कैश को ओपन कर लें। यहाँ गवर्नमेंट पेमेंट पर जाकर टैक्स पेमेंट पर क्लिक कर लें। अगली स्क्रीन पर आपको एफ बी आर लिखा नज़र आएगा। इस पर क्लिक करना है और वो कोड जो कॉपी किया था यहाँ पेस्ट कर देना है। और इस तरह अब जब नेक्स्ट करेंगे तो आपकी पेमेंट शो हो जाएगी जो आपने पे करनी है। पे करने के कुछ घंटों बाद आपको एस एम एस आ जाएगा कि आपकी डिवाइस रजिस्टर हो चुकी है। अब आप अपना नया mobile इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर जैज़ कैश नहीं है तो बैंक के ज़रिए भी पेमेंट हो सकती है। और जो एस एम एस में लिंक दिया गया है इस पर भी जाकर आप क्रेडिट कार्ड के ज़रिए पेमेंट कर सकते हैं। बस याद रहे कि अपने अपना P S I D code ठीक से लिखना है और जो भी तफसील मुहैया करें उसे दो बार चेक ज़रूर कर लें। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।